हेलो दोस्तों, आज हम kanha ji ka topi लगा हुआ, टोपी साथ में लगा हुआ ponchu बताएंगे। देखिए जो ये इस तरह से बना हुआ है, ये एक तो ये क्रोशिया से बनाए हुए हैं हम, ये क्रोशिया से बना हुआ है और साथ में जो ये दूसरा है ये सिलाई से बनाए हुए हैं। हमारी बहुत सारी बहनें हैं जो क्रोशिया का सिलाई से भी जानना चाहती हैं और सिलाई से जो मैं बना के डालती हूँ उसे क्रोशिया से जानना चाहती हैं, इसलिए हम इस वीडियो में दोनों एक साथ ही बता रहे हैं। तो सबसे पहले आइए देखते हैं क्रोशिया का बना हुआ ये, ये छोटे कान्हा जी का है। तो ये देखते हैं किस तरह से बनता है। सबसे पहले हम इसे बनाएंगे, इसके बाद हम सिलाई से बनाएंगे। ये 3 नंबर के कान्हा जी का है। आप इसमें अगर और ये घेरा चाहती हैं, ये अगर घेरा चाहती हैं और यहाँ से यहाँ तक पूरी गोलाई के रूप में, तो और फंदे देकर इसे आप बढ़ा सकती हैं। ये हम हाफ में बनाए हुए हैं। 3 नंबर के कान्हा जी का है। आप फंदे अपने अनुसार लेकर आप इसे बड़ा या छोटा बना सकती हैं। तो आइए देखते हैं कैसे बनता है। इसे बना लेने के बाद आप कुछ इस तरह का मोती से इसे सजा सकती हैं। आप किसी भी तरह का, चाहे आप हाफ मोती हो या लेस हो, उससे भी आप इसे सजा सकती हैं। तो ये कुछ हम इस तरह से मोती से इसे सजाए हुए हैं। सबसे पहले इसे शुरू करने के लिए चेन लेंगे, 15 चेन हम ले लेंगे। ये जो टोपी बना हुआ है ये 10 चेन से बनाए हुए हैं हम, और अभी इस वक्त हम आपको 15 चेन से बना बता रहे हैं क्योंकि हमें थोड़ा और बड़ा चाहिए, इसलिए हम 15 चेन लेकर यहाँ पे बता रहे हैं। 15 चेन लेने के बाद फंदे ले लेंगे। फंदे लेकर हम पहला जो चेन दिख रहा है उससे ठीक नीचे जो चेन है उस पे हुक को डालेंगे और एक डबल क्रोशिया करेंगे। अब हम इन सारे चेन को यहाँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक एक लाइन में सबों में हम डबल क्रोशिया करते हुए इसे कंप्लीट कर लेंगे। ये थी 3 प्लाई के ऊन से हम बना रहे हैं। आप चाहें तो अगर 2 प्लाई के ऊन से बनाती हैं तो फंदे यानी चेन आप ज़्यादा लें।
इसे हम लास्ट मान लेते हैं, लास्ट चेन। ये लास्ट चेन जब हम बुनेंगे तो देखिए यहाँ पे एक डबल क्रोशिया करेंगे, एक डबल क्रोशिया, दूसरा, तीसरा, तीन डबल क्रोशिया यहाँ से हम करेंगे। ये हो गया दो, ये हो गया तीन। अगर आप बड़े कान्हा जी का बना रहे हैं तो यहाँ पे आप पांच डबल क्रोशिया कर लें, क्योंकि यहाँ से इस तरह से घूमेगा। अगर आप यहाँ पे पांच डबल क्रोशिया नहीं करेंगे, बड़े कान्हा जी का बना रहे हैं तो, तो यहाँ पे सिकुड़न आ जाएगा, जो ज़्यादा सिकुड़न आ जाएगा और हमें थोड़ा कम चाहिए, इसलिए देखिए हम यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया कर चुके हैं। लास्ट जो चेन बचा है उस चेन पे हम तीन डबल क्रोशिया किए हुए हैं। अब इसे घुमाते हुए हम इस तरह से बाकी जितना भी चेन पे हम जो डबल क्रोशिया किए हुए हैं वहाँ पे हम डबल क्रोशिया करके इस तरफ से भी तैयार कर लेंगे। ये इस तरह से फिर एक फंदा लेंगे और देखिए अगला में यहाँ पे अगला में हम इस तरह से क्रोशिया को डालेंगे और डबल क्रोशिया करेंगे। लास्ट तक हम इसी तरह करते चले जाएंगे। ये लास्ट जा रहा है, यहाँ पे भी हम डबल क्रोशिया कर लेंगे। ये यहाँ से यहाँ तक हो गया। अब हम इस पे देखिए इस तरह से बन चुका है। अब हम यहाँ पे तीन चेन लेंगे, एक दो तीन, पलट लेंगे। पलटने के बाद एक छोड़कर ये डबल क्रोशिया छोड़कर अगले डबल क्रोशिया पे हम इस तरह से हुक को डालेंगे ऊपर की ओर से और डबल क्रोशिया करेंगे। ये हो गया। अब देखिए अब हम फिर फंदे लेंगे और नीचे की ओर से अगला जो डबल क्रोशिया है उस पे नीचे की ओर से इस तरह से फंदे लेकर इस तरह से निकाल कर हम ये डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हम और भी वीडियो में बता चुके हैं। देखिए फिर से ध्यान दें, एक हम ऊपर से लेंगे, दूसरा नीचे से लेंगे। तो इस बार हम फिर ऊपर से ले रहे हैं इस तरह से।
ये डबल क्रोशिया हम यहाँ पे किए, फिर से फंदे लेंगे और ये जो इसके जस्ट बगल का जो है डबल क्रोशिया, इस पे हम नीचे की ओर से लेंगे इस तरह से। इस तरह से करते हुए हम इसे पूरा कंप्लीट कर लेंगे। अब हमें बीच में कहीं भी फंदा को बढ़ाना नहीं है। जैसे हम कोना पे आए थे तो हम फंदे को एक चेन में तीन डबल क्रोशिया किए थे, वो चीज़ हमें नहीं करना है। इस तरह से देखिए यहाँ पे फिर से बीच में बीच का भी हम इसी तरह से बना लेंगे। अब अगर आपको लगता है कि यहाँ कम पड़ रहा है तो आप बढ़ा सकती हैं, लेकिन यहाँ पे हम कहीं भी बढ़ाए नहीं क्योंकि हमें इसे टोपी का शेप देना है, इसलिए यहाँ पे हम कहीं भी नहीं बढ़ाए हुए हैं। बस एक ही लाइन जो बढ़ाए हैं, एक चेन से तीन डबल क्रोशिया। अगर इसे आप बढ़ा देंगी तो ये टोपी का शेप पे नहीं आएगा। ये हो गया। एक बार ऊपर से लेना है, एक बार नीचे की ओर से लेना है। ये लास्ट का जो बचेगा इसे हम नीचे की ओर से, नीचे की ओर से इस तरह से लेंगे। ये हो गया। देखिए इस तरह से ये आया। अब इस पे फिर हम एक दो तीन, तीन चेन ले लेंगे, पलट लेंगे। हमें इसे अभी और बनाना है। देखिए इस तरह से ये टोपी का शेप आ रहा है। ये इसे और हम बुनेंगे यहाँ पे। जितने बड़े कान्हा जी का आपको चाहिए उतना आप यहाँ पे लेकर के बुन सकते हैं। जैसे कि ये हम बुने हुए हैं पंद्रह फंदों से। अगर आप बड़े कान्हा जी का चाहते हैं तो दो तीन चेन आगे बढ़ाते चले जाएं, छोटे कान्हा जी का चाहते हैं तो दो तीन, दो चेन घटा लें आप। इस तरह से इसे हम कंप्लीट करेंगे। अब ये नीचे की ओर से है तो हम इसे नीचे की ओर से ही लाकर इस तरीके से बुनेंगे। डबल क्रोशिया कर लिए। अब फिर से फंदे लेंगे। देखिए ये ऊपर की ओर से है तो इसे हम ऊपर की ओर से बुनेंगे।
इस तरह से हम इस लाइन को भी कंप्लीट कर लेंगे। ध्यान रखें कि यहाँ पे हमें फंदा यानी डबल क्रोशिया, एक डबल क्रोशिया, एक से दो डबल क्रोशिया नहीं करना है। इस तरह से ये लाइन भी कंप्लीट होता है। ये देखिए इस तरह से बन रहा है। इस पे अभी इस वक्त हम और एक बार और डालेंगे जैसा कि इसमें है। देखिए एक बार और हम लेंगे एक डबल क्रोशिया और यहाँ पे हम बना लेंगे। बड़े कान्हा जी का है तो आप उस अनुसार यहाँ पे और बढ़ाते चली जाएं। क्रोशिया है, क्रोशिया से बनाने पे यहाँ पे हमें सिलना नहीं पड़ता है और सिलाई के द्वारा अगर हम बना रहे हैं तो हमें यहाँ बीच में सिलना पड़ता है। तो इस तरह से एक बार और हम इसे बना लेंगे। देखिए इस तरह से ये बनकर तैयार हुआ है। ये टोपी का रूप बिल्कुल आ चुका है, ये टोपी बन चुका है। अब इस पे आप ये कहिए ponchu जो हम बनाते हैं इस पे किनारे में देना सिर्फ बाकी है। तो इस पे हम बता दें आपको कि ये जो हम बताए बनाए हुए हैं इसमें हम हाफ बनाए हुए हैं। हाफ ये इसे अगर आप पूरा चाहती हैं तो आप अगर पूरा चाहती हैं तो यहाँ पे जो हम यहाँ पे अभी बताएंगे वो तीन के जगह चार लें, और अगर आप इस तरह का चाहती हैं तो चार आप लें। जैसे कि देखिए अब हम इसे बना चुके हैं। इसे बना लेने के बाद में अब हमें यहाँ से यहाँ से यहाँ तक हमें डबल क्रोशिया करते हुए बुनना है।
सबसे पहले तीन चेन लेंगे, एक पहले से ले चुके हैं, दो और एक तीन। तीन चेन लेने के बाद में ये जो देख रहे हैं आप, इससे हमें चार डबल क्रोशिया बनाना है। इसके बाद फिर इससे हमें चार डबल क्रोशिया बनाना है। इस तरह से हमें प्रत्येक में चार चार डबल क्रोशिया बनाते हुए पूरा यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट करना है। वो जो ग्रीन कलर का हम बनाए हुए हैं उस पर हम तीन डबल क्रोशिया डाले हैं और इसमें हमें घेरा चूँकि ज़्यादा चाहिए तो हम चार डबल क्रोशिया डालेंगे। तो इस तरह से हम बनाना शुरू करेंगे। एक डबल क्रोशिया और ये एक, तो दो डबल क्रोशिया हो गया, तीन और ये रहा चार। एक स्थान से चार डबल क्रोशिया। फिर से फंदे लेंगे। अब यहाँ से भी हमें चार डबल क्रोशिया करना है। एक, दो, तीन, ये रहा चार। फिर से हमें यहाँ से भी चार करना है। एक, दो, तीन, चार। इस स्थान से भी चार डबल क्रोशिया करेंगे। दो, तीन, चार। इस तरह से देखिए प्रत्येक जगह से हम चार चार डबल क्रोशिया करते हुए यहाँ तक कंप्लीट किए हैं। अब आगे हमें फिर से यहाँ से चार डबल क्रोशिया करेंगे। एक, दो, तीन, चार। फिर से यहाँ से इसके ठीक बगल से चार डबल क्रोशिया। एक, दो, तीन, चार। इस पे भी चार हो गया। अब ये लास्ट है, लास्ट में हमें करना है। यहाँ भी हम चार डबल क्रोशिया कर लेंगे। दो, तीन, चार। तो इस तरह से देखिए चार चार डबल क्रोशिया एक एक स्थान से करते हुए हम इस लाइन को पूरा कंप्लीट किए हुए हैं। अब कंप्लीट कर लेने के बाद में हम दूसरा लाइन बुनेंगे, इसके लिए पलट लेंगे। पलटने के बाद में तीन चेन लेंगे।
एक, दो, तीन। अब हमें इसी चीज़ को बीनना है जो हम यहाँ ऊपर टोपी में डाले हुए हैं, इसी चीज़ से बीनते हुए हमें इसे कंप्लीट करना है इस लाइन को। तो देखिए सबसे पहले हम इसे एक छोड़कर, एक डबल क्रोशिया छोड़कर अगला से हम ऊपर की ओर से क्रोशिया को डालेंगे और ये डबल क्रोशिया बनाएं। अब हमें फिर नीचे की ओर से डालना है, एक ऊपर से डाल चुके हैं, दूसरा नीचे की ओर से डालना है। ये दूसरा तैयार किए, फिर अब ऊपर की ओर से, एक ऊपर से तो एक नीचे से, इस तरह से हम तैयार करेंगे। इस तरह से तैयार करते हुए हम पूरा इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे, एक ऊपर की ओर से एक नीचे की ओर से तैयार करते हुए पूरा इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। ये हमारा, अ, डबल क्रोशिया में लास्ट होगा लाइन। इसके बाद हम यहाँ पे लेस के द्वारा इसे, इससे कुछ हम सजाएंगे। इस तरह से देखिए इसे हम बनाए, ये पूरा गोलाई में कंप्लीट हो चुका है, ये पूरा गोल है इस तरह से। ये अगर आप इस पे और घेरा चाहती हैं तो पाँच दे दें, एक स्थान पे पाँच दें, कहीं चार दें, कहीं पाँच दें। इस तरह से अगर करेंगे तो और इस पे घेरा आ जाएगा, लेकिन इतना घेरा ठीक है। अब हम इसे देखिए आगे बनाएंगे, आगे हम इसे बनाएंगे। इसके लिए दो चेन ले लेंगे, दो चेन पहला हम एक चेन पहले से ले चुके थे, दो चेन हो गया। अब इस स्थान पे हुक को डालेंगे हम और डालने के बाद हम इस तरफ से बनाते हुए जाएंगे, क्योंकि अगर हम इस, इस तरह से उलट कर बनाएंगे तो ये उल्टा तरफ का पोर्शन है, ये देखने में कुछ ठीक नहीं लगेगा। इसे हम इसलिए यहाँ से बनाते हुए हम इसे लाकर यहाँ कंप्लीट करेंगे, यानी यहाँ से बनाकर लाएंगे, यहाँ से बनाते हुए इसे लाकर यहाँ कंप्लीट करेंगे। तो इसके लिए देखिए हम इस तरफ से कर लिए हैं। अब हम यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाएंगे। सबसे पहले सिंगल क्रोशिया इस तरह से बना लेंगे, फिर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से, एक डबल क्रोशिया, फिर से फंदे लेंगे, फंदे लेकर फिर से एक और डबल क्रोशिया कर लेंगे। देखिए इस तरह से हम एक डबल क्रोशिया कर चुके हैं यहाँ, एक सिंगल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया। अब इसे लाकर हम यहाँ पे बंद कर देंगे इस तरह से बंद कर दिए। फिर से एक चेन लेंगे, फिर फंदे लेंगे, तीनों को एक साथ गिरा देंगे, फिर से चेन लेंगे, फंदे लेंगे, फंदे लेने के बाद डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया तैयार करेंगे, एक और एक, दो। अब इसे लाकर हम इस स्थान पे बंद करेंगे।
देखिए इस स्थान पे बंद कर दिए यहाँ पे। अब यहाँ से लेकर यहाँ तक हमें ये चीज़ नहीं बनाना है, सिर्फ हमें चेन देते चले जाना है। आप ध्यान दें किस तरह से चेन देंगे हम। ये जो चेन दिख रहा है हर जगह यहाँ पे आपको लंबाई में चेन दिखेगा। एक चेन में हम फंदे हुक को डालेंगे इस तरह से, फंदे लेकर निकालेंगे और इससे इस तरीके से निकाल लेंगे। फिर से इसी क्रम को दोहराएंगे, ये इस तरह से। ध्यान दें कि ज़्यादा टाइट हाथों से ना करें, ढीला ढीला हाथ से इसे बुनेंगे हम। फिर से यहाँ से लेकर यहाँ, फिर से हम अगला में डालेंगे और यहाँ से लेकर यहाँ, इस तरह से हम चेन बनाते चले जाएंगे। फिर से ध्यान दें, यहाँ पे हुक को डालेंगे, निकालेंगे और इससे यहाँ। इस तरह से हम बनाते हुए इसे कंप्लीट कर लेंगे। इसे हम ज़्यादा टाइट नहीं करेंगे, बिल्कुल ढीला ढीला गिराएंगे हम। बिल्कुल ढीला होना चाहिए हमारा हाथ, यहाँ बुनते हुए बिल्कुल ढीला होना चाहिए। यहाँ ला के इसे बंद करेंगे। लास्ट ये यहाँ पे आ गया, यहाँ पे लास्ट आ गया। अब हम दो इस तरह से, जिस तरह से यहाँ पे हम दो बनाए हुए हैं लेस, उसी तरह से दो हम यहाँ भी बना लेंगे। बनाने के लिए सबसे पहले हमें फंदे को इस स्थान पे ले जाना होगा, यहाँ पे ठीक है। अब एक चेन ले लेंगे, इस तरह बंद कर लिए। अब फंदे लेंगे, इसे हम हाफ क्रोशिया में सबसे पहला हाफ क्रोशिया बुनेंगे। फिर हम डबल क्रोशिया दो तैयार करेंगे, एक और एक दो। इसके बाद इसे यहाँ लाकर बंद कर देंगे इस तरह से। फिर से हम एक यहाँ पे चेन लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं आप एक चेन, इस तरह से चेन ले लिए। फंदे लेंगे हाफ क्रोशिया, फिर से डबल क्रोशिया, एक और एक दो। अब देखिए चूंकि ये कोना है इसलिए हम यहाँ पे ज़्यादा दूरी देकर नहीं बनाएंगे, इसे हम इस स्थान पे इस तरह से मोड़ेंगे। फिर से यहाँ पे लेंगे हम फंदे, देखिए इस तरह से यहाँ पे बनाएंगे हम। दो यहाँ पे निकाले। अब हम अगला फिर से बनाना शुरू करेंगे।
अब देखिए अभी हमें इसे कहाँ पर ले जाके बंद करना है। इसे हम ज़्यादा दूरी में नहीं बंद करेंगे हम। ये एक, यानी कि ये जो एक डबल क्रोशिया दिख रही है ये और ये एक डबल क्रोशिया, दो के बाद यहाँ हुक को हम ले जाएँगे और इसे यहाँ पे बंद कर देंगे। तो इस तरह से करते हुए हम पूरा इस लाइन को भी कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए ये इस तरह से बनकर तैयार हो गया, देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। आप यहाँ पे यहाँ पे आप डोरी डाल सकती हैं, यहाँ डोरी डाल देंगी तो ये आप बांधने का काम में आएगा। इसके बाद आप इस जगह पे अपना जिस ढंग से सजाना चाहती हैं, मोती के द्वारा, हाफ मोती के द्वारा, लेस के द्वारा, आप उस ढंग से यहाँ पे अगर कुछ सजा करना चाहती हैं तो सजा सकती हैं। देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। ये बनकर क्रोशिया से तैयार हो चुका है। अब हम सिलाई के द्वारा बनाएंगे। सिलाई के द्वारा देखेंगे कि किस तरह से बनाया जाता है। क्रोशिए से कंप्लीट कर लेने के बाद में अब हम सिलाई के द्वारा बनाएंगे। सिलाई में देखिए इसे हम यहाँ से उठाएंगे, यहाँ से बुनते हैं, यहाँ से बुनते हुए हम यहाँ लाकर कंप्लीट करते हैं। तो सिलाई से बनाने के लिए सबसे पहले हम इस पे 20 फंदा सिलाई पे डाल लेंगे। 20 फंदा डाल लेने के बाद में हम इसे दोनों तरफ से उल्टा उल्टा ही बुनेंगे। अगर आप सीधा बुन रही हैं तो दोनों तरफ से सीधा बुने, उल्टा बुन रही है तो दोनों तरफ से उल्टा बुने। इस तरह से हम दोनों तरफ से उल्टा बुनते चले जाएंगे। ऊन हम इस पे लिए हुए हैं, टू प्लाई का ऊन लिए हुए हैं, जिसे हम दो बार, दो बार लपेट लिए हैं और ये दोनों को मिलाते हुए हम बुन रहे हैं। और सिलाई आप इस पे तेरह नंबर का ले लें या तो फिर आप इस पे ग्यारह नंबर का सिलाई भी ले सकते हैं। इस तरह से देखिए हम इसे बुनते हुए इस लाइन को सबसे पहले कंप्लीट करेंगे। ये हमारा पहला लाइन है, दूसरा लाइन भी हम उल्टा ही बुनेंगे।
ये जो सिलाई से हम बनाए हुए हैं, बना के रखे हुए हैं, ये चार नंबर के कान्हा जी का है। चार से पाँच नंबर के कान्हा जी को आप पहना सकती हैं। देखिए, एक लाइन बुनकर कंप्लीट किए हैं, अब दूसरा लाइन भी हम उल्टा ही बुनेंगे। इस तरह से हम इसे देखिए कितना लाइन में बुनकर कंप्लीट करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, यानी कि अगर सिलाई से हम गिने तो चौदह सिलाई हम इसे इस पे बुनकर कंप्लीट करेंगे। आपके पास जितने नंबर के कान्हा जी हैं उस अनुसार आप उनकी, उनका यहाँ पे ये चीज़ जो लंबाई होता है ये चीज़ डालें। इस पे हम चौदह यानी कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात, सात लाइन ये दिख रहा है, तो ये दो लाइन बुनने से ये एक आता है, यानी हम चौदह लाइन सबसे पहले यहाँ पे बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। तरह से इसे हम चौदह लाइन में कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम देखिए यहाँ पे फंदा बढ़ाना शुरू करेंगे, यानी एक फंदे से एक फंदा से दो करेंगे। तो इस तरह से देखिए पहला हम उतार लेंगे, अब हमें सीधा बुनना है, पहला उतार लेंगे इस तरह से। अब हम दूसरा बुनेंगे, देखिए इस तरह से। या तो आप यहाँ पे जाली बना सकती हैं या तो आप बढ़ा सकती हैं। इस तरह हम जाली बनाते हैं इस ढंग से, एक जाली ये हो गया, अगला भी बनाएंगे, यानी जितना भी फंदा हमारे पास है सब में हम जाली बनाते हुए चले जाएंगे। सिर्फ शुरुआत का एक फंदा हम उतार लेंगे और लास्ट का एक फंदा हम जाली बनाते हुए बुन लेंगे। इस तरह से हमारे पास फंदा बढ़ जाएगा। उल्टा तरफ से बिल्कुल उल्टा बुनेंगे। ये देखिए अब लास्ट फंदा में हमें किस तरह करना है। फंदे को अपनी ओर करेंगे, एक जाली बनाएंगे। ये अब हम यहाँ पे हमारा फंदा बढ़ चुका है। अब हम फंदे इसे पलटेंगे। पलटने के बाद सारे फंदों को उल्टा बुन देंगे। अब हम दोनों तरफ से उल्टा नहीं बुनेंगे, उल्टा तरफ से उल्टा और सीधा तरफ से सीधा बुनेंगे।
सिर्फ टोपी में हमें ये धारी जो उल्टा से गया हुआ है, ये सिर्फ हमें टोपी में रखना था। फिर इसके बाद अगर आप चाहेंगी तो बॉर्डर में रख सकती हैं। अगर आप इस पे लास्ट में क्रोशिया का काम नहीं करेंगी तो आप बॉर्डर में उल्टा बॉर्डर रख सकती हैं। इस तरह से हम पूरा उल्टा बुनकर यहाँ कंप्लीट कर लेंगे। ये पूरा उल्टा बुन लेने के बाद में अब हम देखिए यहाँ पे सीधा तरफ से आए हैं। एक फंदा उतारेंगे, फिर से हमें उसी तरह जाली बनाते हुए प्रत्येक फंदा में से एक फंदा बढ़ाते चले जाना है। तो इस तरह से ये लाइन भी कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद उल्टा तरफ से हम उल्टा बुन लेंगे। इस तरह से देखिए हम ये फंदों को बुन चुके हैं। उल्टा तरफ से पूरा उल्टा बुन लेने के बाद में दो बार हम फंदा यहाँ पे बढ़ाए हुए हैं, देख सकती हैं ये एक बार है, ये दूसरा बार है। अब हम यहाँ पे सीधा बुन देंगे, सीधा तरफ से सीधा और उल्टा तरफ से उल्टा बुन देंगे। और जब हम तीसरे फंदे में, तीसरे सिलाई पे आएंगे, पहला सिलाई सीधा बुनेंगे, दूसरा सिलाई उल्टा बुनेंगे। जब हम तीसरा सिलाई में आएंगे तो सारे फंदों को हम बंद कर देंगे। तो इस तरह से हम सबसे पहले पहला सिलाई बुनते हैं। इतना जाली बनाने के बाद का पहला सिलाई सीधा तरफ से सीधा बुनेंगे। इस तरह से देखिए ये दो लाइन बुन लेने के बाद में हम इसे सारे फंदों को हम गिरा चुके हैं, यानी बंद कर चुके हैं सारे फंदों को हम। बंद करने के बाद ये गोलाई में कुछ इस तरह का इसका, ये देखिए ये इस तरह का आपका गोलाई बनकर सामने आया। तो ये बन जाने के बाद में आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ इसे इस तरीके से पलट लेना है। यहाँ पे इस तरीके से पलट लेना है। पलटने के बाद में यहाँ पे आपको सिल देना है। सिलने से ये टोपी का रूप हो जाएगा। क्रोशिया में यहाँ पे सिलना नहीं पड़ा था, लेकिन यहाँ पे आपको इस तरह से सिल देना पड़ेगा ताकि ये टोपी का रूप हो जाए। और सिलने के बाद देखिए यहाँ पे हम जैसे सिल चुके हैं इसे, सिलने के बाद में ये क्रोशिए से हम यहाँ पे जिस तरीके से इस पे काम किए हम, जिस तरीके से इस पे काम किए उसी तरीके से यहाँ पे हम काम कर लेंगे। जिस तरीके से हम इस पे काम किए हुए हैं, ये इस पे यहाँ पे हम क्रोशिया से बनाए हुए हैं फंदों को डालते हुए, अभी हम जो इस पे आप लोगों को बताएँ उसी ढंग से हम इस पे भी काम कर लेंगे। यहाँ सिल लेने के बाद में किनारे में हम उसी ढंग से यहाँ भी काम कर लेंगे। तो ये चीज़ इस तरह से बनकर तैयार हो जाएगा। फिर आप डोरी डालना चाहती हैं तो आप डोरी इस तरह से डाल सकती हैं। आ, तो ये बनकर तैयार हो जाएगा। इस पे आप मोती वगैरह लगाना चाहती हैं तो मोती वगैरह भी लगा दें तो ये बनकर इस तरह से तैयार हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये अच्छा लगा होगा। चूँकि हम इस पे आप लोगों को क्रोशिया से काम करना बतला चुके हैं इसलिए हम इस पे नहीं बतला रहे हैं। ठीक उसी ढंग से इस पे आप लोग क्रोशिया से काम कर लें। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये पसंद आया होगा। अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.